तो सबसे पहले बात है रिश्ता जरूरी है, रिश्ता। ऐसा नहीं इमरजेंसी में सडनली फोन आएगा, अरे साहब ऐसा प्रॉब्लम है, अरे कहाँ थे यार तुम इतने दिन, ऐसा था क्या काम था मुझे, <laughs> टाइम नहीं, क्या नहीं, टाइम निकालो। तो रिश्ता रखो, मसीह जीवन रिश्ता में है। बता रहा हूं, फादर एंड सन रिलेशनशिप, ये यीशु मसीह सिखाए, totally opposite to what is happening in the religious circles. जो धर्म के गुरु लोगों की मामले में वो सब अलग था, यीशु मसीह का बात अलग था। छोटा से प्रार्थना करते थे, तुरंत जवाब पाते थे। तो इसलिए लोग नाराज भी हो गए, गुस्सा भी हो गए। और कभी कभी ये लोग ये भी बोलने लगे, अरे अशुद्ध आत्मा से कर रहा होगा यार, अशुद्ध आत्मा से अशुद्ध आत्मा को, क्योंकि वो लोग भगा नहीं पा रहे थे। जब यीशु मसीह अशुद्ध आत्मा को भगा रहे थे, लोग फिर भी गलत दोष लगा रहे हैं। उसके बारे में कोई चिंता नहीं प्रभु जी को, क्योंकि पिता के अधीन सब में रह करके हर शैतान को भगाते थे। आज भी आप भी भगा सकते हो, प्रभु के अधीन रहो, शैतान का सामना करो, हीरो बनो। यार जीरो बनकर जा रहे हो शैतान के गोद में जाकर के, शैतान का सामना करो। उसके लिए क्या करना है? पहले परमेश्वर के अधीन रहना, रिश्ता में रहना। बेटा पिता ऐसा रिश्ता जरूर अलग है। इब्राहिम की काफी बच्चे हुए थे, बाइबल में लिख रहे बाद में सारे बच्चे लोगों को क्या किया उसने? गिफ्ट देके दूर ले, दूर चला जाओ, मेरे बेटे का साथ तुमको मिरास नहीं है। आपको परमेश्वर मिरासदार बनाए, उनके संगी वारिस बनाए। पवित्र आत्मा मेरे आत्मा में देता गवाही, मैं परमेश्वर का संतान हूं। ये बार बार याद रखो यार, तू सुअर नहीं है, परमेश्वर का संतान है। सुअर सोच रहे हो इसलिए गड्ढे में जाके गिर रहे हो, पाप में जा रहे हो, लेकिन समझ लो मैं परम, परम पवित्र, पवित्र पिता का पवित्र बेटा हूं, संगी वारिस हूं। मेरे अंदर परमेश्वर की आत्मा दिया हुआ है, हिम्मत का आत्मा दिया हुआ, संयम की आत्मा दिया हुआ। तो सोचो मैं परम पिता का बेटा हूं, मुझे हकदार हूं, मैं वारिसदार हूं, मैं मिरासदार हूं, परमेश्वर मुझे दिया। तो ये पहले बात है, रिश्ता के आधार पर प्रार्थना होना चाहिए।